नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं रचा शर्मा। रघुवंश प्रसाद सिंह का निधन हो जाने के बाद पूरे देश में शोक की लहर है। बिहार के राजनीति के कदावर नेता अब हमारे बीच नहीं रहे, जिसके बाद सभी लोगों की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है, शोक व्यक्त किया जा रहा है। पीएम मोदी ने अपने कार्यक्रम को बीच में रोकते हुए शोक व्यक्त किया। वहीं नीतीश कुमार ने भी अपनी बातें रखी। उन्होंने कहा कि बेहद ही दुखद है ये जो खबर सामने आई है, कहीं ना कहीं बिहार को रुला के रख दिया है। लेकिन इसी के साथ जिसके ट्वीट का बिहार वासियों को बेसब्री से इंतजार है, उनका भी ट्वीट सामने आ गया है। जी हाँ, हम बात करें लालू प्रसाद यादव, क्योंकि रघुवंश प्रसाद सिंह और लालू प्रसाद यादव का रिश्ता काफ़ी पुराना है और दोनों काफ़ी करीबी माने जाते हैं। सिर्फ सत्ता नहीं, सिर्फ सियासत नहीं, बल्कि पर्सनल लाइफ में भी वो एक दूसरे से काफ़ी करीब रहे हैं। और इसके पहले लालू प्रसाद यादव ने उनको रोकने की पूरी कोशिश की। उन्होंने कहा कि रघुवंश आप कहीं नहीं जा रहे हैं, लेकिन रघुवंश प्रसाद सिंह ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया और अब इस दुनिया को भी छोड़कर चले गए। जिसके बाद लालू प्रसाद यादव ने एक इमोशनल ट्वीट किया है। लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट में क्या कुछ लिखा है आपको बताते हैं। दरअसल लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट में लिखा है, प्रिय रघुवंश बाबू, ये आपने क्या किया? मैंने परसों ही आपसे कहा था आप कहीं नहीं जा रहे हैं, लेकिन आप इतने दूर चले गए। निःशब्द हूँ, दुखी हूँ, बहुत याद आएंगे। तो लालू प्रसाद यादव ने ये इमोशनल ट्वीट किया है, जिसमें साफ तौर पर उन्होंने बताया है कि आपको मैंने पहले ही रोका था, लेकिन मुझे क्या पता था कि आप सिर्फ पार्टी से नहीं बल्कि दुनिया से दूर जा रहे हैं, बल्कि मेरे से सदा दूर जा रहे हैं। तो जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव ने अपनी बातें रखी है, कहीं ना कहीं ये पता चल रहा है कि इस वक्त लालू प्रसाद यादव पे क्या गुजर रहा होगा, क्योंकि ये रास्ता दो या तीन दिन पहले का नहीं है, ये बत्तीस सालों का रास्ता है। ये राजनीतिक रास्ता नहीं बल्कि ये पारिवारिक रिश्ता भी मान सकते हैं, क्योंकि जब जब लालू प्रसाद यादव पर कोई भी संकट आया है, रघुवंश प्रसाद सिंह उनके साथ खड़े रहे हैं। लालू प्रसाद यादव के संकट मोचक कहे जाते हैं, यानी कि जब भी लालू प्रसाद यादव पर कोई भी आपदा विपदा आती है, कोई भी संकट आता है, रघुवंश प्रसाद सिंह हमेशा उनके साथ रहा करते थे। लेकिन अब रघुवंश प्रसाद सिंह उस दुनिया को छोड़कर चले गए हैं, हमेशा के लिए उन्होंने अलविदा कह दिया है। जैसे ये खबरें सामने आई, पूरे बिहार वासियों के लिए शोक की लहर के रूप में ये खबर मिली, क्योंकि कहीं ना कहीं लोग हैरान हैं, उन्हें अब तक ये ये एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं कि रघुवंश प्रसाद सिंह अब इस दुनिया में नहीं है। हालांकि उन्होंने कुछ दिन पहले ही पार्टी से इस्तीफा दे दिया, राजद से उन्होंने नाता तोड़ लिया। लालू प्रसाद यादव ने उन्हें मनाने की पूरी कोशिश की। सबसे पहले रघुवंश प्रसाद सिंह ने लेटर जारी किया और उन्होंने लालू प्रसाद यादव के नाम एक लेटर लिखा और ये बता दिया कि वो अब पार्टी में नहीं बने रहेंगे। जिसके बाद लालू प्रसाद यादव ने भी एक इमोशनल लेटर लिखा और उन्होंने कहा कि तुम और उन्होंने कहा कि आप कहीं नहीं जा रहे हैं, समझे आप। तो जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव ने हक जताते हुए कहा था कि रघुवंश बाबू आप कहीं नहीं जा रहे हैं, मैं आपको कहीं जाने नहीं दूंगा, उसके बाद से उनके निधन के बाद लालू प्रसाद यादव का ये इमोशनल ट्वीट सामने आया। इमोशनल लेटर के बाद ये इमोशनल ट्वीट जो साफ तौर पर बता रहा है कि इस वक्त लालू प्रसाद यादव कितने दुखी हैं और कितने शोक में हैं। उन्होंने ये बातें कही कि मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है कि जब मैं आपको रोक रहा था तो आप सिर्फ मुझसे नहीं बल्कि दुनिया से दूर जा रहे हैं, इतने दूर जा रहे हैं कि अब आप तक मैं पहुंच भी नहीं सकता। तो लालू प्रसाद यादव की प्रतिक्रिया सामने आ गई है, जिसका बिहार वासियों को इंतजार था, वो काफ़ी टूट गए हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4Nation। नमस्कार।